Dear students, current affairs का टॉपिक्स देखने से पहले आज का 24 घंटे का होमवर्क बहुत सारे स्टूडेंट्स वेट कर रहे होंगे, उसे देख लेते हैं। जो हम लोग लास्ट में 24 घंटे का टॉपिक्स कर रहे हैं, एक सब्जेक्ट और 3 current अफेयर्स, उसे आज सुन लेते हैं, उस टॉपिक्स को ले लेते हैं 24 घंटे के लिए। कल रात 10 बजे तक ये 24 घंटे में ये सारे टॉपिक्स आपको करना है। एक सब्जेक्ट आज भारतीय संविधान और राज व्यवस्था है, इंडियन पॉलिटी, पूरा स्कैन कर जाइए। आपका जो गाइड बुक है, जो दो गाइड बुक्स हम लोग लेकर चलते हैं, कोई एक है या कोई भी दूसरा है, गाइड बुक करना है जिसमें समराइज होता है, शॉर्ट में होता है। इंडियन पॉलिटी कर लेना है या फिर वन लाइनर एनसीईआरटी सार है, उससे भी आप कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी जो भी कन्वीनियंट है उससे कीजिए। एक पूरा सब्जेक्ट आज पढ़ जाइए 24 घंटे के अंदर। कल रात में एक नया सब्जेक्ट फिर हम लेकर आएंगे, साथ में 3 current अफेयर्स हम लोग कर रहे हैं। तो आज हो जाएगा आर्थिक सर्वेक्षण, जो केंद्र सरकार का आर्थिक सर्वेक्षण है 2021-22 इकोनॉमिक सर्वे, पहला टॉपिक current का। दूसरा है जितना भी इंटरनेशनल और नेशनल कॉन्फ्रेंसेज हुआ है, सम्मेलन हुआ है, शिखर सम्मेलन या स्थानीय स्तर का सम्मेलन, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय, सारे कॉन्फ्रेंसेज आज कर लेना है। सब मैगजीन में दिया हुआ जो हमने बताया है आपके पास भी होगा, जो दूसरा भी होगा उसमें भी मिल जाएगा। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन या कॉन्फ्रेंसेज। और तीसरा टॉपिक स्पोर्ट्स कर लीजिए, जितना खेल है वो सारा कर लीजिए। 1 जनवरी से उठाइए और अगस्त तक, लास्ट अगस्त तक का current अफेयर्स 2022 तक का कर लीजिए, जितना स्पोर्ट्स हुआ है। इसमें क्रिकेट है, फुटबॉल है, टेनिस है, चेस है, कार रेसिंग आपको दिखाई देगा, बैडमिंटन हो जाएगा, हॉकी है, एथलेटिक्स है या कोई अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ओलंपिक है या पैरालंपिक है, ये सब खेल में करना है। तो 3 टॉपिक्स हो गया, एक हो गया आपका बुक हो गया इंडियन पॉलिटी और 3 current अफेयर्स, इकोनॉमिक सर्वे, अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय सम्मेलन और तीसरा खेल। 24 घंटे का टॉपिक्स आप लॉक हो गए, 24 घंटे में इसे बिल्कुल स्कैन करके समाप्त कीजिए। कल फिर बात करेंगे एक नए सब्जेक्ट और 3 current अफेयर्स से। चलिए देखते हैं कि आज का current अफेयर्स मंथली क्या कुछ है और कितना महत्वपूर्ण है ये। Dear students, month wise current affairs series में आज हम लोग मई मंथ का 2022 का pratiyogita darpan का मंथ वाइज current अफेयर्स करने जा रहे हैं, जिसमें कंटेंट आपको दिखाई देगा 2 महीने पीछे का, यानी मार्च 2022 का। अधिकतर current अफेयर्स मार्च 2022 का होगा, मैगजीन मई का है। शानदार current अफेयर्स, हमें लगता है कि इसके बिना आप एग्जाम में नहीं बैठ सकते, इतने अच्छे इसमें कलेक्शंस हैं, नेशनल, इंटरनेशनल, आर्थिक, नवीनतम और खेल के। इसे हमने ऑडियो फॉर्मेट में रखा है ताकि कम से कम समय में जल्द से जल्द ये आपके पास पहुंच जाए। केवल कान में डालकर आप सुन लें, चूंकि इसके महत्वपूर्ण current अफेयर्स आप छोड़ नहीं सकते। चलिए देखते हैं, नेशनल current अफेयर्स से उठाते हैं और सबसे पहले वैक्सीनेशन का शानदार current अफेयर्स देखते हैं। कोरोना टीकाकरण अभियान के तहत 12 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए भी टीकाकरण का आयोजन किया गया, यानी इन्हें भी वैक्सीनेट किया गया। लेकिन ये कंपनी कौन सी थी और ये वैक्सीन कौन सा था, ये हमें जानना चाहिए। तो वैक्सीन का नाम है कॉर्बोवैक्स, जिसे बनाया है बायोलॉजिकल ई कंपनी नाम के मेडिसिन कंपनी ने। तो आपको याद रखना है कॉर्बोवैक्स और इसको बनाने वाली कंपनी बायोलॉजिकल ई। ये टीकाकरण अभियान शुरू हुआ 3 जनवरी 2022 को, जबकि आप सभी जानते हैं कि इससे पहले वयस्कों के लिए टीकाकरण अभियान शुरू हुआ था 16 जनवरी 2021 को। याद रखेंगे, बड़ों के लिए, वयस्कों के लिए टीकाकरण अभियान शुरू हुआ था 16 जनवरी 2021 को, जबकि बच्चों के लिए 12 से 14 वर्ष की आयु वर्ग के बच्चों के लिए टीकाकरण 3 जनवरी 2022 को स्टार्ट हुआ है। फरवरी मार्च 2022 में 5 राज्यों में चुनाव हुए थे। इस तरह के प्रश्न आते हैं तो ये 5 राज्य आपको जानने चाहिए। ये 5 राज्य कौन से हैं इसे याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा, मणिपुर और पंजाब। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा, मणिपुर और पंजाब, इन 5 राज्यों में फरवरी मार्च 2022 में चुनाव हुए। इसके बाद जो नए मुख्यमंत्री आए हैं उनके नाम याद रखना है। उसके बाद असम और मेघालय के बीच सीमा विवाद का आंशिक समाधान हुआ है, यानी इन दो राज्यों ने समझौते किए हैं अपने सीमा विवाद से संबंधित। इनके मुख्यमंत्रियों के नाम है हिमंत बिस्वा शर्मा जो असम के मुख्यमंत्री हैं, जबकि मेघालय के मुख्यमंत्री हैं कोनराड संगमा। फिल्म जगत से संबंधित 4 यूनिट्स का, 4 इकाइयों का मर्जर हुआ है और एक नई यूनिट, एक नई संस्था सामने आई है जो है राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम लिमिटेड, यानी नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। जिन 4 यूनिट्स का मर्जर हुआ है उनके नाम हमें जानने होंगे। ये 4 फिल्म यूनिट्स हैं। फिल्म डिवीजन यानी फिल्म प्रभाग, फिल्म डिवीजन, दूसरा है फिल्म महोत्सव निदेशालय, तीसरा है भारतीय राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार और बाल फिल्म सोसाइटी। एक नौसैनिक युद्धाभ्यास हुआ है जिसका नाम है IMAX 2022। ये किसका सैन्य अभ्यास है? हिंद महासागर नौसैनिक संगोष्ठी, जिसका इंग्लिश नेम है इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम, जिसे शॉर्ट में IONS कहते हैं। ये हिंद महासागर के तटीय 25 देशों का एक हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी यानी इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम, जिसका नौसैनिक युद्धाभ्यास हुआ है IMAX 2022 के नाम से, गोवा के तट पर अरब सागर में। प्रधानमंत्री युवा योजना स्टार्ट हुआ है 29 मई 2021 से। प्रधानमंत्री युवा योजना 29 मई 2021 से। इसका उद्देश्य है 30 वर्ष से कम उम्र के यानी युवाओं के लेखन क्षमता के विकास से संबंधित। प्रधानमंत्री युवा योजना जो 29 मई 2021 को आरंभ हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम में यानी इंटरनेशनल current अफेयर्स में एक भारतीय मिसाइल रख रखाव की जांच करते समय छूट गया और यह पाकिस्तान में जा गिरा। यह पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मियां चन्नू इलाके में जाकर गिरा। एक भारतीय मिसाइल जो कहा जाता है कि रख रखाव से संबंधित रूटीन जांच के दौरान यह मिसाइल छूट गया और यह जाकर पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में गिर गया था। सिंधु जल आयोग की वार्षिक बैठक हुई है जो कई सालों से बंद पड़ी थी। कहां? इस्लामाबाद में। 1960 में सिंधु और उसके सहायक नदियों के जल बंटवारे से संबंधित एक समझौता हुआ था जिसकी हर साल बैठकें होती हैं। कुछ सालों से यह बंद पड़ी थी, लेकिन अब यह बैठक हुई है इस्लामाबाद में। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2022 मार्च में जारी हुआ। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स यानी खुशहाली सूचकांक, इसमें टॉप पर देश है फिनलैंड। इसे याद रखिएगा, टॉप पर खुशहाली में सबसे खुशहाल देश है फिनलैंड। सबसे निचला स्थान 146वां अफगानिस्तान का है। तो भारत का हमें याद रखना है कि अपना देश इंडिया किस पोजीशन पे है, तो 136वां पोजीशन है। टोटल 146 देशों में भारत का 136वां स्थान है, जबकि टॉप पर फिनलैंड है। इसे जारी कौन करती है? तो United Nations Sustainable Development Solution Network इसे जारी करती है हर साल। जापान में नए प्रधानमंत्री आ गए, फूमियो किशिदा। इन्होंने किसका स्थान लिया है? शिंजो अबे का स्थान लिया है, जिनकी अभी हाल ही में हत्या हो गई थी। इसके बाद जापान के नए प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा है। हथियारों की खरीद बिक्री यानी सबसे अधिक इंपोर्ट और सबसे अधिक एक्सपोर्ट पर सीपरी की रिपोर्ट आती है। Stockholm International Peace Research Institute, जिसका शॉर्ट फॉर्म है सीपरी, इसकी हर साल हथियारों की खरीद पर रिपोर्ट आती है। भारत विश्व में सबसे अधिक हथियारों का आयातक है, इंपोर्टर है, जबकि सेकंड पोजीशन सऊदी अरब का है, तीसरा पोजीशन मिस्र का है। विश्व में सबसे अधिक हथियार आयातक भारत है, सऊदी अरब है और मिस्र है। भारत सबसे अधिक हथियार का आयात करता है रूस से, जबकि विश्व में सबसे अधिक, सबसे बड़ा हथियारों का निर्यातक देश है अमेरिका, जबकि भारत किसे सबसे अधिक आयात करता है, इंपोर्ट करता है रशिया से। कोलंबो में सुरक्षा कॉन्क्लेव यानी सिक्योरिटी कॉन्क्लेव की बैठक हुई है। कोलंबो सुरक्षा कॉन्क्लेव, भारत की ओर से श्री अजीत डोभाल ने इस बैठक में हिस्सा लिया है। विश्व के सर्वाधिक शोर, सबसे अधिक प्रदूषण, शोर का प्रदूषण किस देश में होता है? सबसे अधिक नॉइज पॉल्यूशन बांग्लादेश की राजधानी ढाका। नॉइज लेवल वहां सर्वाधिक है, 114 डेसिबल नॉइज पॉल्यूशन का वहां पर स्तर है। नॉइज पॉल्यूशन में विश्व में सेकंड पोजीशन पर भारत के उत्तर प्रदेश का मुरादाबाद है, जबकि सबसे शांत, सबसे कम नॉइज पॉल्यूशन जॉर्डन के शहर इरबिद में होता है। सबसे कम नॉइज पॉल्यूशन जॉर्डन के शहर इरबिद में। इस नॉइज पॉल्यूशन पर रिपोर्ट जारी करने वाली संस्था है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। बिम्स्टेक का पांचवां शिखर सम्मेलन श्रीलंका की राजधानी कोलंबो में हुआ है। बिम्स्टेक यानी Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, जिसका शॉर्ट फॉर्म है बिम्स्टेक। उसके बाद जल परिवहन में एक नए युग की शुरुआत हुई है। बांग्लादेश के जलमार्ग का प्रयोग करते हुए बिहार से असम के लिए एक छोटा मालवाहक पोत गुजरा है। बिहार में पटना के गायघाट से MV Lal Bahadur Shastri नाम के एक मालवाहक जहाज ने बांग्लादेश के जल क्षेत्र का प्रयोग करते हुए असम के गुवाहाटी तक अपनी यात्रा की है। इसे जल परिवहन के क्षेत्र में एक नए युग की शुरुआत मानी जा रही है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने 17 सतत यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पर आधारित हर साल एक रैंकिंग जारी करता है, इस बार भी जारी की है। 2015 में मानव सभ्यता, पृथ्वी और पर्यावरण से संबंधित 17 गोल सस्टेनेबल यानी पृथ्वी को बचाने से संबंधित, मानव जीवन के सस्टेनेबल लाइफ से संबंधित 17 सस्टेनेबल गोल, जिसे SDG goals के रूप में भी जानते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, 17 ऐसे गोल्स निर्धारित किए गए थे 2015 में, जिसे 2030 तक प्राप्त करना है। इसके लिए संयुक्त राष्ट्र हर साल रैंकिंग जारी करती है। तो इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पर जो रैंकिंग जारी हुई है वर्ष 2022 में मार्च में, उसमें भारत को 120वां स्थान मिला है 165 देशों में। तो टॉप पर कौन है? टॉप पर फिनलैंड है।
भारत 165 देशों में 120वें पोजीशन पर है। तो सबसे नीचे कौन है? सबसे नीचे सेंट्रल अफ्रीकी रिपब्लिक है। सेंट्रल अफ्रीकी रिपब्लिक यानी केंद्रीय अफ्रीकी गणराज्य है। नीति आयोग भी एक सूचकांक जारी करता है, राज्यों की निर्यात तैयारी सूचकांक। भारत का विश्व में अभी एक्सपोर्ट में भागीदारी है 1.7%, ओनली 1.7% पूरे विश्व के एक्सपोर्ट में भारत की भागीदारी है। इस भागीदारी को और बढ़ाना है, इसके लिए नीति आयोग हर साल एक सूचकांक जारी करता है कि कौन सा राज्य, केंद्र तो करता ही करता है, कौन सा राज्य निर्यात यानी एक्सपोर्ट में कितना आगे है। इसमें गुजरात टॉप पे निर्यात तैयारी सूचकांक में यानी एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स EPI में गुजरात टॉप पे है, महाराष्ट्र सेकंड पोजीशन पे है, बिहार का 22वां 22nd यानी 22वां स्थान है। सबसे नीचे राज्यों में अरुणाचल प्रदेश है। उसके बाद नवीनतम सामान्य ज्ञान इसका महत्वपूर्ण खंड होता है। नाटो के महासचिव, नाटो यानी नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जो रूस के खिलाफ अमेरिका और यूरोप के देशों का संगठन है नाटो। नाटो के महासचिव होते हैं, अध्यक्ष नहीं होते हैं, महासचिव यानी सेक्रेटरी जनरल, जो जेंस स्टोल्टेनबर्ग हैं, इनका कार्यकाल एक वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है। ये नॉर्वे के हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग, जिनका कार्यकाल नाटो के महासचिव के रूप में एक साल के लिए बढ़ा दिया गया। पोलैंड की Karolina Bielawska Miss World घोषित हुई है। पोलैंड की 22 वर्षीय सुंदरी कैरोलिना बिलावस्का 2021 की मिस वर्ल्ड यानी विश्व सुंदरी चुनी गई हैं। ये प्यूर्टो रिको में आयोजित हुआ था। बाफ्टा फिल्म पुरस्कारों की घोषणा हुई है। जैसे ऑस्कर होता है अमेरिका का, हॉलीवुड का, उसी तरह से British film and television award BAFTA कहलाता है। इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का award the power of the dog को दिया गया। याद रखिएगा, सर्वश्रेष्ठ फिल्म बाफ्टा के लिए चुनी गई है the power of the dog, जिसके डायरेक्टर हैं जेन कैंपियन। जेन कैंपियन जिसके डायरेक्टर हैं the power of the dog सर्वश्रेष्ठ फिल्म बाफ्टा फिल्म अवार्ड में चुनी गई है। Best actor Will Smith King Richard film के लिए बेस्ट एक्टर चुने गए हैं, जबकि बेस्ट एक्ट्रेस चुनी गई हैं Joanna Scanlan. Joanna Scanlan best actress चुनी गई हैं बाफ्टा फिल्म अवार्ड में। अब देखिए मैथमेटिक्स के क्षेत्र में यानी गणित के क्षेत्र का ऑस्कर कहलाता है एबेल अवार्ड, एबेल पुरस्कार। गणित के क्षेत्र का वर्ष 2022 का प्रतिष्ठित एबेल प्राइज यानी एबेल पुरस्कार घोषित हो गया, जो अमेरिकी गणितज्ञ डेनिस पार्नेल सुलिवान, जो अमेरिकी मैथमेटिशियन है डेनिस पार्नेल सुलिवान, इन्हें मिला है एबेल पुरस्कार, जो मैथमेटिक्स का ऑस्कर अवार्ड कहलाता है। एक और वास्तुकला यानी आर्किटेक्चर के क्षेत्र का यानी निर्माण उद्योग के क्षेत्र का ऑस्कर कहलाता है प्रित्जर पुरस्कार 2022। वास्तुकला के क्षेत्र में यह अवार्ड दिया गया है बर्किना फासो के आर्किटेक्ट फ्रांसिस केरे को। फ्रांसिस केरे जो अफ्रीकी देश बर्किना फासो के आर्किटेक्ट हैं, फ्रांसिस केरे, इन्हें प्रतिष्ठित प्रित्जर पुरस्कार 2022 दिया गया है। यहीं पर देखिए ऑस्कर अवार्ड 2022 भी घोषित हो गया है, जो मार्च 2022 में आयोजित हुआ। तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का ऑस्कर अवार्ड जो मार्च 2022 में घोषित हुआ, फिल्म कोडा, कोडा को दिया गया है, जिसके निर्देशक हैं, डायरेक्टर हैं सियान हेडर। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का यहां पर भी जैसे बाफ्टा में मिला, will Smith को मिला है। इनकी फिल्म है किंग रिचर्ड। किंग रिचर्ड के लिए will Smith को बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला। यहीं पर बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जेसिका चेस्टेन को मिला है। यह अवार्ड उन्हें मिला है the eyes of Tammy Faye के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का ऑस्कर अवार्ड जेसिका चेस्टेन को। अच्छा, बीसीसीआई का 2021 का सर्वश्रेष्ठ भारतीय खिलाड़ी का अवार्ड भी घोषित हुआ है 2021 के लिए। BCCI best player of the year 2021 महिला खिलाड़ी में मीराबाई चानू को मिला है। भारोत्तोलक Mirabai Chanu BBC sports person of the year India में फीमेल कैटेगरी में घोषित हुए हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2023 को मोटे अनाजों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स यानी मोटे अनाजों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष किसने घोषित किया है? संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2023 को, 23 को। अरुण शौरी की एक बुक आई है the commissioner for lost causes. The commissioner for lost causes Arun Shourie की एक बेस्ट सेलर बुक है। सूरज कुंड अंतर्राष्ट्रीय मेला हर साल लगता है, हस्तशिल्प मेला है। कहाँ लगता है? हरियाणा में लगता है। यह प्रसिद्ध सूरज कुंड मेला हस्तशिल्प से संबंधित है। लाल किला महोत्सव आयोजित हुआ, किस नाम से? भारत भाग्य विधाता। लाल किला महोत्सव मार्च 2022 में। धर्म गार्जियन 2022 वार्षिक संयुक्त सैन्य अभ्यास है जो कर्नाटक के बेलगाम में हुआ है, भारत और जापान की सेना के बीच। भारत और श्रीलंका के बीच भी संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ है जिसका नाम है स्लाइनेक्स। स्लाइनेक्स, स्लाई का मतलब ये होता है श्रीलंका, आई का मतलब इंडिया, तो स्लाइनेक्स 2022 ये मार्च में आयोजित हुआ है। कहां? विशाखापट्टनम में। स्लाइनेक्स यानी भारत और श्रीलंका का संयुक्त नौसैनिक युद्धाभ्यास। भारत और उज्बेकिस्तान के बीच थल सेनाओं का भी संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ है जिसका नाम है दस्तलिक 3। दस्तलिक थर्ड जो उज्बेकिस्तान में आयोजित हुआ है थल सेना का भारत और उज्बेकिस्तान की सेना के बीच। एक और भारत और सेशल्स का संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ है जिसका नाम है लामितिये 2022। लामितिये 2022 भारत और सेशल्स जो आइलैंड कंट्री है इनके बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ है। लामितिये 2022 सेशल्स में ही आयोजित हुआ है। भारत और फ्रांस के बीच भी नौसैनिक संयुक्त अभ्यास हुआ जिसका नाम वरुण होता है। तो वरुण 2022 यानी 2022 अरब सागर में भारत और फ्रांस की नौसेना के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित हुआ। उसके बाद खेल यानी स्पोर्ट्स से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण घटनाक्रम इस बार बहुत ज्यादा नहीं है। All England open badminton, badminton का महत्वपूर्ण टूर्नामेंट है जिसे जीता है डेनमार्क के विक्टर एक्सेलसेन ने। विक्टर एक्सेलसेन ने जो डेनमार्क के हैं उन्होंने भारत के लक्ष्य सेन को हराया। बहुत बड़ा टूर्नामेंट है, लक्ष्य सेन की यह बड़ी उपलब्धि थी जो फाइनल तक पहुंचे लेकिन उप विजेता रहे। विक्टर एक्सेलसेन डेनमार्क के हैं, उन्होंने लक्ष्य सेन को पराजित किया और ऑल इंग्लैंड ओपन बैडमिंटन 2022 का खिताब जीत लिया।
फीमेल कैटेगरी में भी नाम जानना चाहिए, अकाने यामागुची जो जापान की हैं, अकाने यामागुची, इन्होंने महिला एकल का खिताब जीता है। कौन सा? All England open badminton. बड़ा घटनाक्रम, जिस तरह से पिछले मंथ में हम लोगों ने ओलंपिक किया था, शीतकालीन ओलंपिक, उसके बाद पारालंपिक होता है, यानी फिजिकली चैलेंज लोगों का ओलंपिक, जिसे पारालंपिक कहते हैं। ये भी बीजिंग में हुआ, जैसे ओलंपिक, जैसे शीतकालीन ओलंपिक बीजिंग में हुआ था, तो पारालंपिक भी बीजिंग में हुआ है। ये मार्च में 2022 में आयोजित हुआ, 13वां था, 13 था। इसमें टॉप पोजीशन पर चीन ही रहा, दूसरे पोजीशन पर यूक्रेन और तीसरे पोजीशन पर कनाडा रहा। तो टॉप 3 देश जानने चाहिए, चीन, यूक्रेन, कनाडा। ये पारालंपिक जो विंटर पारालंपिक खेल हुआ जो बीजिंग में हुआ, उसके 3 टॉप मेडल टैली के विजेता है। हाँ, इसके मैस्कट का नाम भी जानना है जो रॉन रॉन था। भारत के किसी खिलाड़ी ने इसमें भाग नहीं लिया था। सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप, ये जो मेल कैटेगरी का सीनियर कैटेगरी में शतरंज का चेस चैंपियनशिप, सीनियर कैटेगरी में तेलंगाना के अर्जुन एरिगेसी ने मेल कैटेगरी में सीनियर राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीता है। जबकि फीमेल कैटेगरी में दिव्या देशमुख है, महाराष्ट्र की हैं दिव्या देशमुख, इन्होंने सीनियर कैटेगरी में चेस चैंपियनशिप 2022 का जीता है। एक और महत्वपूर्ण घटनाक्रम है, विश्व कप हुआ है। किसका? शूटिंग का विश्व कप ISSFI यानी इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन द्वारा, जो मिस्र की राजधानी काहिरा में आयोजित हुआ था, शूटिंग का विश्व कप। और इंटरेस्टिंगली इसमें भारत ने पदक तालिका में टॉप पोजीशन प्राप्त किया। टोटल 7 मेडल जीतकर भारत इसमें टॉप पोजीशन पर रहा। काहिरा में आयोजित हुआ था शूटिंग का वर्ल्ड कप। तो ये था आज का मई 2022 का कुछ महत्वपूर्ण घटनाक्रम। जल्दी अगले मंथ का भी current अफेयर्स हम लोग करेंगे, इसे कान मिलाकर सुन लीजिए और कंफ्यूजन हो तो बार बार सुनिए, क्योंकि ये बड़े ही महत्वपूर्ण और important exam friendly current affairs हैं। Take care.